नमस्कार दोस्तों, Ptech sword में फिर से एक बार आपका स्वागत है। और आज के video में आप जानेंगे अगर इंच साइज थ्रेडिंग किसी शाफ्ट के ऊपर करना है तो कैसे कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर एम एम साइज थ्रेडिंग करते हैं तो एम एम साइज थ्रेडिंग करना ईजी होता है, लेकिन वहीं पे अगर हम इंच साइज थ्रेडिंग करते हैं तो थोड़ा सा मुश्किल होता है थ्रेडिंग करने में या फिर उसके साइज को जानने के लिए। तो इस video को लास्ट तक देखिए ताकि आपको समझ में आ जाए कि अगर इंच साइज थ्रेडिंग आपको किसी शाफ्ट के ऊपर करना है तो कैसे कर सकते हैं, और जो इंच साइज है उसे आप इंच वर्नियर क्लिपर से आप कैसे मेजरमेंट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के मान लीजिए वन एट को आपको वर्नियर क्लिपर से मेजर करेंगे तो कितना रीडिंग आएगा और उसे आप आसानी से कैसे एम एम में कन्वर्ट कर सकते हैं कि वो एम एम में कितना होता है। तो अभी मान लीजिए हम वन बाई एट का साइज लेते हैं तो वन बाई एट को हम जब वर्नियर क्लिपर से मापेंगे तो उसमें दो ऑप्शन होता है मापने के लिए, एक एम एम में रीडिंग आता है और दूसरा इंच में रीडिंग आता है। तो एम एम में रीडिंग आता है वो आपको शायद पता होगा, लेकिन इंच में जो रीडिंग आता है थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहता है कि इंच में कितना होता है वन एट। तो वन एट को जब हम एम एम में कन्वर्ट करेंगे तो एम एम में कन्वर्ट करने के बाद वो three point one seven five M M होता है। लेकिन अगर रीडिंग लेने के बाद होता है कि अगर हम वन एट का रीडिंग वर्नियर क्लिपर से लेते हैं तो वन एट साइज़ का जब आप रीडिंग लेंगे वर्नियर क्लिपर से तो वो कितना रीडिंग आएगा, तो वहाँ पे आप देखेंगे तो वहाँ पे zero point one two five reading आएगा। Zero point one two five जो इंच में हम मापेंगे तो इंच में उसका साइज होता है, यानी एक इंच में एक हज़ार थाऊ होता है। तो एक हज़ार थाऊ को हम आठ भाग में डिवाइड करेंगे तो उसका पहला भाग होता है। जैसे एक इंच में आठ सूत होता है, यानी आठ सूता होता है। आठ सूता को हम जब डिवाइड करेंगे तो उसका कुछ साइज इस प्रकार से आएगा, जैसे one eight one four three eight one two five by eight three three by four seven eight और वन इंच होता है। तो मान लीजिए अगर वर्नियर क्लिपर से आप मापते हैं वन एट को तो zero point one two five आएगा। वन फोर को आप मेजर करते हैं वर्नियर क्लिपर से इंच में डाल के तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव जीरो आएगा। फिर वैसे ही अगर थ्री एट को आप मेजर करते हैं वर्नियर क्लिपर से तो ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन फाइव आएगा, यानी इंच में। अगर इंच में डाल के रखेंगे तब इस तरह से साइज आपको रीडिंग शो होगा वर्नियर क्लिपर में। लेकिन अभी इन सब चीज़ों को आपको एम एम में कन्वर्ट करना है तो आप कैसे कर सकते हैं। जैसे वन एट साइज है तो वन एट साइज को हम एम एम में कन्वर्ट करेंगे तो वहाँ पे थ्री पॉइंट वन सेवन फाइव आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको 3.175 मालूम पड़ गया कि वन एट का जो साइज एम एम में होता है वो 3.175 होता है। तो 3.175 है, मान लीजिए वन एट का आपको ड्रिलिंग करना है, टैपिंग करना है, तो वन एट साइज में आपको ये जो ज़ीरो पॉइंट वन टू फाइव इंच में जो रीडिंग आ रहा था आप इसको भूल जाएंगे और आप इसको छोड़ ही देंगे आप, क्योंकि आपने एम एम में कन्वर्ट कर लिया। तो एम एम में कन्वर्ट कर लिया तो वन एट साइज का थ्री पॉइंट वन सेवन फाइव होता है। तो अब वन एट साइज को आपको टैपिंग करना है तो कितने एम mm का ड्रिल मारेंगे, तो आपको वहाँ पे 2.5 mm का ड्रिल मार सकते हैं जिसमें वन एट साइज का टेप घुमा सकते हैं। और वहाँ पे अगर 2.5 mm का ड्रिल मारते हैं तो आपको वन एट साइज आ जाएगा। और अगर वो कोई हार्ड मटेरियल है या ज़्यादा डीप में आपको टेपिंग करना है तो वहाँ पे आपको 2.6 का ड्रिल मारेंगे तो आसानी से घूमेगा। साइज उसका 2.5 होता है लेकिन 2.6, 2.7 मारेंगे तो आसानी से घूम जाएगा, जो टेप घुमाने में दिक्कत नहीं होगा। अगर डीप ज़्यादा है या और हार्ड मटेरियल है तब आप 2.6 मार सकते हैं। ऐसे ही मान लीजिए वन फोर हम साइज लेते हैं तो वन फोर साइज को हम वर्नियर क्लिपर से इंच में लगा कर मापते हैं तो वन फोर साइज का जो वर्नियर क्लिपर में रीडिंग शो होगा वो 0.25 इंच शो होगा, ठीक है। तो, तो उसके बाद अगर आपको इसे एम एम में कन्वर्ट करना है तो जैसे आपने पहले जाना था कि वन एट साइज का वन बाई एट साइज का थ्री पॉइंट वन सेवन होता है तो वन फोर एक इंच का दूसरा भाग होता है। तो इसे आपको एम एम में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे करेंगे, तो मान लीजिए 3.175 आ रहा था तो 3.175 को मल्टीप्लाई करेंगे दो से तो यहाँ पे आपको 6.35 आ जाएगा। यानी जो वन फोर का इंच में साइज होता है वो 6.35 एम एम होता है इंच में। अब 6.35 आप तो पता चल गया कि इस इसे आपने वन फोर को आपने इंच में कन्वर्ट कर दिया। अब मान लीजिए कि वन फोर का टैपिंग करना है तो आप कितने एम एम का ड्रिल मारेंगे, तो वहाँ पे आपको 5.1 का ड्रिल मारेंगे जिसमें आपको वन फोर का टैप घुमा सकते हैं। वहीं पे 5.2 का भी मार सकते हैं अगर वो हार्ड मटेरियल या ज़्यादा डीप में करना है तो। तो इस तरह से आप वन एट से लेके वन इंच तक जो भी एक इंच के बीच में साइज आते हैं उसे आप आसानी से इंच से एम एम में कन्वर्ट कर सकते हैं और वर्नियर क्लिपर में उसका रीडिंग इंच में क्या होता है वो समझ सकते हैं। और कितने, और अगर मान लीजिए उसमें आपको टैपिंग करना है तो कितने एम एम का ड्रिल आप मारकर और टैपिंग कर सकते हैं। तो, तो ये तीन बातें क्लियर हो गया कि आपको सबसे पहले मान लीजिए one by eight, three by eight इस तरह के जो भी साइज है उसे आप कैसे एम एम में कन्वर्ट कर सकते हैं और उसमें कितने एम एम का ड्रिल मार सकते ताकि आराम से उसमें आसानी से जो भी साइज का आपको टैपिंग करना है हो सके। इसके बाद मैं आपसे एक बात बताना चाहूँगा कि ये सभी साइज का चार्ट मैंने डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ के रूप में डाला है, उसे आप डाउनलोड करके भी देख सकते हैं कि कौन से साइज का टेप में कितने एम एम का ड्रिल लगेगा। उसमें दो से तीन बातें उसमें क्लियर है उस पीडीएफ में कि जो भी साइज़ का आपको ड्रिल टेप करना है उसमें आपको drill size रहेगा, टेप साइज रहेगा और पिच साइज रहेगा। तो उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करके आप आसानी से देख सकते हैं, लेकिन उसमें पासवर्ड प्रोटेक्टेड है।
और वो ओपन नहीं होगा। तो उसके लिए आपको मुझे कमेंट करना होगा, कोड लिखकर कमेंट करेंगे तो मैं जो उसका पासवर्ड होता है वो आपको कमेंट बॉक्स में रिप्लाई दूंगा, उसे आप एंटर करेंगे तो वो पीडीएफ खुल जाएगा और उसे डाउनलोड करके अपने काम में ले सकते हैं, अपने वर्कशॉप में ले सकते हैं, या फिर आप अपने मोबाइल में भी देख सकते हैं कि वो कौन से साइज़ में कितने एम एम का ड्रिल लगेगा। और इसके बाद अगर आपको कोई मदद चाहिए हमसे तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। इन सभी साइज़ में अगर आपको कुछ ऐसा डाउट लगता है कि कोई साइज़ गलत है या फिर आ, इसके बारे में आप कुछ जानना चाहते हो, आप मुझे ज़रूर कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगा। नट बोल्ट के बारे में और साइज़ कन्वर्ट के बारे में हमारे चैनल पे बहुत सारे video है, उस video को देख सकते हैं और सीख सकते हैं। और mechanical विडियो आप देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि जो भी video मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और हमारा video आप सबसे पहले देख सकें। किसी भी तरह के आपके मन में सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। और mechanical है तो इस चैनल से आप जुड़े रहें, आपको नए नए अपडेट मिलते रहेंगे और आपको कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा। तो आज के video में बस इतना ही, मिलेंगे एक नए video के साथ, जब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।